तो गाइज नमस्कार, तो यार मैं हूं पप्पू और आप जो देख रहे हैं ना हमारा है वह science mahal. तो क्या है science mahal? तो हमारा प्लेटफॉर्म क्या है, science mahal है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो से मैं आपको सिखाने क्या वाला हूं, आप आसानी से देख सकते हैं यहाँ पर लिखा क्या हुआ है D N A. तो यार D N A यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आज के इस वीडियो से मैं आपको डीएनए के बारे में ना पूरा ही जानकारियाँ दे दूंगा। तो यार आगे बढ़ने से पहले भाई का नाम जान लीजिए, मेरा नाम है पप्पू और आप देख रहे हैं क्या, आपको तो पता ही है कि हम क्या देख रहे हैं। तो आज के इस वीडियो से हम आपको बहुत ही आसानी से समझाने वाले हैं और मैं आपको यह सबसे पहले बात क्लियर करने वाला हूं कि अगर आपको यह वीडियो समझ में नहीं आएगी तो आप आसानी से वीडियो के नीचे ना कमेंट करके जा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट होता है आपके सामने वीडियो और हम आपको बतलाते हैं कि डीएनए आखिर होता क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डीएनए का मतलब पूरा ही पूरा मैंने बारीकी से यहाँ पर लिख दिया है कि डीएनए का मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है। तो डीएनए का मतलब या फुल फॉर्म कुछ इस प्रकार की होती है, आप देखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल, यानी अगर इंग्लिश में देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा क्या हुआ है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। तो यहाँ पर डीएनए का मतलब या डीएनए का फुल फॉर्म कुछ इस प्रकार से लिखी हुई है जो कि आप आसानी से देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल, यानी यहाँ पर इंग्लिश में देखा जाए तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो आपको लगता है यहाँ तक ये बातें आसानी से आ चुकी होगी। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से आप लिख सकते हैं। तो और भी बातों को आपके सामने मैं शेयर करने वाला हूँ, तो आप आसानी से यहाँ तक ये देख लीजिए और इसके बाद मैं आगे की बातों को आपके सामने शेयर करता हूँ, तो आप आसानी से देखिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि सभी में नब्बे प्रतिशत डीएनए मिलता जुलता है। अब बात आती है कि हमारा नब्बे प्रतिशत क्या मिलता है और दस प्रतिशत यहाँ पर नहीं मिलता है। तो आप समझ सकते हैं कि हमारा जो हाथ है तो आपका भी हाथ है, और मेरा पैर है तो आपका भी पैर है, और मेरा आँख है तो आपका भी आँख है। जिस तरह हमारा कपाल में बाल है उसी प्रकार आपका भी है। और लेकिन यहाँ पर यह बात आती है कि हमारा बाल है तो आपका भी बाल है, और मेरा हाथ है तो आपका भी हाथ है, और मेरा पैर है तो आपका भी पैर है। लेकिन यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, दस प्रतिशत नहीं मिलता है। इसका मतलब है आप समझ सकते हैं हमारा जो ये कह सकते हैं फेस है, क्या आपका फेस में मिलता है? नहीं मिलता है। तो यही आपका डीएनए में होता है, हमारा दस प्रतिशत क्या होता है, नहीं मिलता है, और नब्बे प्रतिशत क्या होता है, मिलता है। तो आपको तो यहाँ तक की बातें आसानी से आ गई होगी कि हमारा जो डीएनए होता है नब्बे परसेंट क्या होता है, मिलता जुलता है, और दस प्रतिशत क्या होता है, मिलता जुलता नहीं है। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो आप वीडियो को रोकिए और आसानी से लिख सकते हैं।
तो यहाँ पे यहाँ पर और भी बातें हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको दिख क्या रहा है, आपको क्या आसानी से यहाँ पर आसानी से दिख रहा है कि डीएनए। तो डीएनए क्या है, तो आपको एक एसिड है, जो यहाँ पर एसिड का जो नाम है कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पर देखिए। तो यहाँ पर एसिड का नाम क्या है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल, यानी कह सकते हैं एसिड, ठीक है। तो यहाँ पर आप अभी हम क्या शेयर करने वाले थे, यहाँ पर देखिए। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि डीएनए सबसे ज़्यादा हमारा कहाँ पाया जाता है, तो केंद्रक में पाया जाता है। अब बात आती है कि यार हमारा जो केंद्रक होता है ना वह क्या होता है। तो आप अगर जंतु कोशिका अगर पढ़े होंगे तो जंतु कोशिका में हमारा मध्य वाला जो भाग होता है ना वह आपको केंद्रक कहलाता है। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं कि केंद्रक क्या है, तो आप लिखिए कि केंद्रक, स्टार मार्कर लिखिए कि केंद्रक जो होता है हमारा जंतु कोशिका का मध्य भाग वाला क्या कहलाता है, केंद्रक कहलाता है। तो अगर आपसे पूछ दिया जाए कि डीएनए, हमारा जो डीएनए होता है यानी डीएनए एक एसिड है, तो वो आपको कहाँ होता है, तो आप कह सकते हैं सबसे ज़्यादा हमारा जो केंद्रक होता है ना जंतु कोशिका में वहाँ पर होता है। और इसके बाद यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि डीएनए डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल जो होता है वह कहाँ होता है, एक इसके बाद होता है माइटोकॉन्ड्रिया, जिसको हम कह सकते हैं सूत्र कणिका। तो अगर इसके बाद अगर पूछ दिया जाए कि हमारा जो डीएनए होता है सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं केंद्रक में, और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सूत्र कणिका में, ठीक है। तो यहाँ तक की बात आसानी से लगता है आ गई होगी। तो आप लिखना चाहते हैं तो यार वीडियो को रोकिए और आप आसानी से लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं जो जानकारियाँ दे दे रहा हूँ ना वह है आपको डीएनए के बारे में। अगर आप इसको अच्छा से भी लिखना चाहते हैं तो हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ पर आपको लिंक दिया हुआ है पीडीएफ का, और आप वहाँ से पीडीएफ का लिंक दिया हुआ है और आप आसानी से लिख सकते हैं। तो यहाँ तक की बात लगता है आसानी तक आज आ चुकी होगी। तो अभी जो जानकारियाँ मैं दे रहा हूँ वह है आपको डीएनए के बारे में, ठीक है। तो अब आगे की बातों को आपके सामने मैं शेयर करता हूँ और आप देखने का प्रयास कीजिएगा। तो यहाँ पर आपके सामने दिख क्या रहा है कि सभी सजीव एवं निर्जीव। तो अब देखा जाए कि यार सजीव एवं निर्जीव आखिर होता क्या है। तो अगर हम सिंपल सी परिभाषा का अगर बात करें तो सजीव अगर आसानी से देखा जाए तो सजीव जिसमें जान हो और निर्जीव जिसमें जान ना हो। तो मैंने आपको अभी अभी शॉर्ट परिभाषा दी है जो कि सजीव और निर्जीव का। अगर आप इसको आसानी से देख सकते हैं तो आपको बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो सजीव और निर्जीव के बारे में चर्चा करा देंगे, यानी जिसमें जान हो उसे सजीव कहेंगे और जिसमें जान न हो उसे क्या कहेंगे, निर्जीव। तो यहाँ पर दिख लिख दिख क्या रहा है तो आप देखिए, तो सभी सजीव एवं निर्जीव में जीरो दशमलव दो प्रतिशत जीरो दशमलव दो प्रतिशत डीएनए स्थानांतरण होता है। अगर स्थानांतरण यानी कह सकते हैं ट्रांसफर होता है। तो अब बात आती है कि यार स्थानांतरण आखिर होता क्या है, मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूँ। देखिए हम सभी सजीव हो या निर्जीव हो, अगर हम कोई वस्तु को छूते हैं, जैसे हम अगर जिंदा ये मान लेते हैं अगर कोई व्यक्ति है, अगर कोई व्यक्ति को हम यहाँ पर टच करते हैं तो हमारा जो डीएनए होता है ना, तो जीरो दशमलव दो प्रतिशत क्या होता है उसमें चला जाता है, यानी ट्रांसफ़र यानी स्थानांतरण यानी कह सकते हैं उसमें चला जाता है, यानी एक जगह से दूसरे जगह चला जाता है, तो वह आपको स्थानांतरण कहलाता है, यानी कह सकते हैं ट्रांसफ़र कहलाता है। तो यार हम किसी भी वस्तु को छूते हैं तो हमारा जो डीएनए होता है ना, डीएनए जो होता है वह आपको जीरो दशमलव दो प्रतिशत क्या हो जाता है, ट्रांसफ़र हो जाता है। एक बात तो मैं यह क्लियर कर दे रहा हूँ कि अगर आपके सामने थोड़ी सी हाला होगी तो आप समझ सकते हैं कि मैं अभी घर में वीडियो बना रहा हूँ तो थोड़ी बहुत हाला होती रहती है, तो आप यहाँ पर टेंशन मत लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको डीएनए समझ में आ गई होगी कि अगर हम किसी वस्तु को छूते हैं, एग्जाम्पल समझिए हम अगर पेन को छूते हैं, अगर हम पेन को छूते हैं यानी अगर हम लैपटॉप को छूते हैं यानी अगर टीवी को छूते हैं, तो हमारा जो डीएनए होता है ना जीरो दशमलव दो प्रतिशत क्या हो जाएगा उसमें चला जाएगा, यानी ट्रांसफ़र हो जाएगा, यानी कह सकते हैं स्थानांतरण हो जाएगा। तो आपको लगता है यहाँ पर बातें समझ में आ गई होगी कि हम किसी वस्तु को यानी मरा हो या जिंदा हो, हम किसी भी वस्तु को छूते हैं हमारा जो डीएनए होता है ना उसमें चला जाता है। आप ऐसे भी जानते हैं कि यार जब घरों में चोरियां होती है तो चोरियां होती है तो अगर हम किसी भी वस्तु को चुराते हैं तो हमारा जो कोई चीज़ हम किसी वस्तु को छूते हैं तो हमारा जो डीएनए होता है ना, जिस चीज़ को हम चुराते हैं वह चीज़ में चला जाता है। तो वह चीज़ में चला जाता है तो अगर वह सामान अगर छूट जाता है तो आप देखते ही होंगे कि सी I D जब आते हैं तो उनका जो अब वहाँ पर देखते हैं कि यार उसका जो फिंगरप्रिंट यानी जो कोई चीज़ को वस्तु को छुआ है तो वहाँ पे जो चेक करने वाले होते हैं डीएनए, वे आपको टेस्ट करते हैं कि यह जो फिंगर है किसका है या किसका नहीं है। यह क्यों करते हैं? क्योंकि डीएनए से पता किया जाता है कि कौन सी वस्तु को किसने छुआ है। अगर हम पेन को छुए हैं तो यहाँ पर अगर हम किसी भी पेन को छूते हैं तो आप देख सकते हैं अगर हम पेन को छुएंगे तो हमारा जो डीएनए होगा उसमें चला जाएगा। और अगर जो चेक करने वाले सी I D या कुछ भी होते हैं जो चेक करने वाले होते हैं वो अगर वो चेक करेंगे तो हम वहाँ पर पकड़े जाएंगे, और हम पकड़े जाएंगे तो आप समझ ही रहे हैं कि क्या क्या बातों को यहाँ पर करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ तक की बातें आ गई होगी कि अगर हम किसी भी वस्तु को छूते हैं तो यार दो जीरो दशमलव दो प्रतिशत क्या हो जाता है डीएनए आपको उसमें चला जाता है। तो यार मेरा बोलने का मकसद ये नहीं कि मैं अब मैं चाहता तो यार थोड़ा सा यहाँ पर बिना बोले भी वीडियो आपके सामने शेयर कर सकता था, लेकिन यहाँ पर बोलना ज़रूरी है क्योंकि बिना बोले कुछ होता नहीं है। तो यहाँ पर डीएनए के बारे में मैं आपको शेयर कर रहा हूँ और आगे की बातें देखिए जो डीएनए के बारे में यहाँ पर है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा क्या हुआ है डीएनए। तो डीएनए का जो संरचना, अब बात आती है कि यार संरचना क्या होता है, तो संरचना का मतलब उसका आकृति। तो यार डीएनए का जो आकृति है ना वे आपको उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में दोस्तों सबसे पहले वाटसन क्रिक। अब बात आती है यार वाटसन क्रिक क्या है, तो वाटसन क्रिक एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में क्या किए थे, डीएनए की संरचना की खोज किए थे, यानी डीएनए की जो आकृति का क्या किए थे या खोज किए थे। तो आपको तो आसानी से आ गई होगी कि यार डीएनए का जो खोज हुआ था ना, सबसे पहले वाटसन क्रिक के द्वारा हुआ था। और तो कब हुआ था, तो आपको उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था। अगर आप उसका अगर डीएनए का संरचना यानी आकृति देखना चाहते हैं तो आप आसानी से देख सकते हैं। हमारा जो डीएनए का थोड़ी सी हम यहाँ पर फोटो दिखलाने का प्रयास करता हूँ और आप देखने का प्रयास कीजिएगा कि डीएनए का जो फोटो होता है ना, तो यहाँ पर मैंने डीएनए का तो फोटो यहाँ पर आपके सामने शेयर करने ही वाला था, लेकिन कुछ देर पहले यहाँ पर डीएनए का जो फोटो है ना उड़ गया। तो बस आपको याद रखनी है कि यार यहाँ पर डीएनए की जो आकृति होती है ना, यह आपको इस प्रकार से होती है, द्विकुंडलित होती है। तो यानी अगर आप देखना चाहते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से डीएनए का संरचना आपको देखने को मिलेगा। तो थोड़ी सी हम इसको इरेर करते हैं और साइड में दिखलाते हैं कि हमारा जो डीएनए होता है ना, तो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। यानी कह सकते हैं सांप जो होते हैं ना, ये सांप की तरह आपको यहाँ पर इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। तो डीएनए की जो संरचना होती है द्विकुंडलित होती है, यानी दो इस तरह से होती है, आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार की होती है। तो डीएनए की जो संरचना होती है यानी उसकी आकृति जो होती है यहाँ पर द्विकुंडलित होती है, यानी दो यहाँ पर दो रस्सी की तरह क्या होती है, रस्सी के समान यहाँ पर होती है। ठीक है, तो मैं आपको यहाँ पर फोटो आप देख सकते हैं, तो गूगल पर सर्च मार के डीएनए की आप फोटो देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको तो पता हो गया होगा कि डीएनए का जो आकृति होता है वह क्या होता है, द्विकुंडलित होती है। तो यहाँ पर आप लिखा भी हुआ क्या है तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है आप आसानी से देखिए कि यार यहाँ पर डीएनए का जो संरचना होता है यानी आकृति जो होता है क्या होता है, द्विकुंडलित होता है। ठीक है, तो यहाँ तक की बात लगता है आपको आ गई होगी। और अभी अभी जो हम बता रहे हैं वह है आपको डीएनए के बारे में। ठीक है, तो और भी बातें हैं जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं डीएनए के बारे में। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है आपको आसानी से दिख रहा होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डीएनए। तो डीएनए में हमारा क्या होता है कि चार प्रकार के क्षार पाए जाते हैं। अब बात आती है कि हमारा जो क्षार होता है ना वह आपको क्या होता है। तो यार जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि हम आपको, आप गाँव में हैं तो आप देखे ही होंगे कि हमारा जो नीम होता है ना बहुत ही तीखा होता है। तो नीम क्या होता है, एक क्षार होता है। एग्जाम्पल समझिए, हमारा जो साबुन होता है ना, जैसे अगर हमारा जो साबुन का फेन होता है मुंह में जाता है तो वह आपको गजब लगता है। या एग्जाम्पल समझिए, आप अब कच्चा बेर समझते हैं, अगर हम कच्चा बेर को लेते हैं तो हमारा जो जीभ होता है ना गजब टाइप के फीलिंग होता है जीभों में। तो यार हमारा जो टंग में जो फीलिंग होता है वो आपको क्षार टाइप के होती है। यानी अगर कड़वा चीज़ को देखा जाए तो और भी आप कह सकते हैं हमारा जो करेला होता है ना, करेला भी एक क्या होता है, क्षार होता है, यानी एक बेस होता है। तो डीएनए में यार चार प्रकार के बेस होता है। तो लगता है आपको बेस समझ में आ गई होगी। तो यार क्षार का मतलब, क्षार का जो अंग्रेजी होता है वो आपको बेस होता है। तो क्षार का अंग्रेजी जो होता है क्या होता है, बेस होता है। तो यार हमारा बेस आपको लगता है आसानी से आ गई होगी। यानी बेस किसको कहेंगे, यानी क्षार किसको कहेंगे, तो यार कड़वा चीज़ को हम क्षार कहेंगे। तो हमारा जो डीएनए होता है ना, जो हमारा जो डीएनए अम्ल होता है ना, उसमें भी चार प्रकार के क्षार पाए जाते हैं। तो चार प्रकार के जो क्षार होते हैं कुछ इस प्रकार के आपके सामने नाम में होते हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो वे क्षार का जो नाम है ना कुछ इस प्रकार की है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी इसको हम साफा कर ले रहे हैं यानी क्लियर कर ले रहे हैं। और इसके बाद आप देख सकते हैं हमारा जो डीएनए होता है ना उसमें चार प्रकार के क्या पाए जाते हैं, तो क्षार पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आप उनका नाम आसानी से देख सकते हैं। तो यार यहाँ पर नाम क्या है, तो आप देखिए एडिनिन जो है पहला नाम है क्षार का, और इसके बाद है थाइमिन, और इसके बाद जो अगला नाम है ना वह है आपको गुआनिन, और इसके बाद है साइटोनिन। तो यह आपको डीएनए में क्या है, चार प्रकार के क्या है, क्षार हैं। तो यार यहाँ तक की बात लगता है आ गई होगी। और अभी जो बात कर रहे हैं हम डीएनए के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और भी बात है जो कि यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, डीएनए। डीएनए में अनुवांशिक कार्य करने में क्या होती है, सहायता होती है। अब बात आती है अनुवांशिक कार्य करने में सहायता होती है, तो थोड़ी सी आप यहाँ पर रुकिएगा ना। तो यहाँ पर आपको अभी भी हमने कहा कि यार रुकिए, तो यहाँ पर आपका जो इंतज़ार था हो गया। तो अब देखिए यहाँ पर जो डीएनए में अनुवांशिक कार्य करने में यह सहायता होता है किस तरह से, तो आप यहाँ पर बातों को गौर कीजिएगा जो मैं बातों को आपके सामने शेयर करने वाला हूँ। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, डीएनए में अनुवांशिक कार्य करने में सहायता होती है। एग्जाम्पल समझिए, जैसा कि आप सब जानते होंगे, हम जब किसी जैसे हम फिल्म देखते हैं तो फिल्म में आप सब देखते ही होंगे कि अगर को, कोई पिता है, जैसे मैं अपने पर एग्जाम्पल लेके मैं आपको बतलवा बताता हूँ। जैसे मैं एक राजा हूँ, ठीक है, तो जैसे मैं एक राजा हूँ तो जैसे मैं राजा हूँ तो मेरा जो ए, हमारा मान लेते हैं कि हमारा पुत्र कहीं किसी वजह से मतलब मर गया, तो किसी वजह से मर गया, तो अगर कोई लड़का आन करके कहता है कि ये पिताजी, हाँ हमको कहता है कि यार ये पिताजी हमारा जो धन संपत्ति है दे दीजिए, तो हम कहेंगे कि नहीं, हम कैसे देंगे। तो उस स्थिति में क्या होता है कि उसका जो डीएनए होता है ना, डीएनए आपका उसका चेक कराया जाता है कि डीएनए आप चेक करवाओ तब पता चलेगा कि उसका वह किसका पुत्र है। तो डीएनए जब चेक होता है तो उससे पता हो जाता है कि वह किसका पुत्र है। एग्जाम्पल आपको समझ में आ गई होगी कि जैसे अगर कोई राजा है तो अगर हम किसी भी किसी के पास जाकर कहेंगे कि ये मेरे पिताजी हैं, अगर झूठ झूठ कर हम कहते हैं कि ये मेरे पिताजी हैं और मैं इनको जानता हूँ अच्छा से, तो हम किस तरह से उनको धन संपत्ति देंगे, नहीं ना दे पाएंगे। तो वे क्या करेंगे उस स्थिति में क्या होता है कि उनका जो डीएनए होता है ना उनका चेक होता है, तो डीएनए चेक होगा तो उनको पता हो जाएगा कि वे उसका पुत्र है या उसके पुत्रिया है या नहीं है। तो अनुवांशिक कार्य यानी कह सकते हैं, यानी उसका जो जो जन्म उन्म होता है तो उसे से पता किया जाता है कि वह किसका पुत्र है और किसका पुत्रिया नहीं है। तो यह आपको डीएनए जो होता है वह अनुवांशिक कार्य करने में क्या होता है, सहायता होती है, ठीक है। ये इससे मतलब सहायता होती है डीएनए चेक करवाकर कि वह किसका पुत्र है और किसका पुत्रिया है। तो यहाँ तक की बातें आसानी से अगर आया हो तो आप देख सकते हैं। तो और भी बातें हैं जो कि आप आसानी से यहाँ पर देखिए।
यहाँ पर बात आती है कि डीएनए का सबसे छोटा इकाई क्या होता है गाइज, जीन होता है। अब बात आती है कि यार जीन क्या होता है, तो जैसा कि आप सबको पता है, मैं एग्जाम्पल के थ्रू समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। जैसे हमारा जो घर होता है ना, घर किस किस चीज़ों से मिलकर बना होता है, तो एग्जाम्पल आप समझिए, अगर आप मिट्टी के बनाते हैं तो बहुत सारे उसमें बहुत सारे कह सकते हैं, अगर घरेलू भाषा में तो बहुत सारे गोबर भूसा ऐसा मिलाया जाता है। लेकिन यहाँ पर हम पक्का का बात करें तो पक्का में अगर आपको ईंटा देखा जाए तो ईंटा के बाद सीमेंट देखा जाए, और सीमेंट के बाद कह सकते हैं गट्टी, और इसके बाद कह सकते हैं बालू। तो ये सब चीज़ों को यहाँ पर मिलाई जाती है। तो यहाँ पर हमारा जो सबसे छोटा इकाई जो होता है घर का, अगर देखा जाए तो घर का सबसे छोटा इकाई आपको क्या होता है, तो आपको कह सकते हैं ईंट होता है। उसी प्रकार हमारा जो लड्डू का जो आपका इकाई होता है ना, लड्डू का इकाई क्या होता है, बुनिया होता है। यानी बुनिया से मिलकर क्या बना, लड्डू। उसी प्रकार हमारा ईंट से मिलकर क्या बना, तो घर बना। तो घर का इकाई क्या हो गया, ईंट हो गया, और लड्डू का इकाई हो गया आपको बुनिया। यानी इकाई कहने का मतलब वह बना किस चीज़ से है। तो हमारा जो डीएनए होता है ना, वो आपको जीन से मिलकर बना होता है। तो जीन जीन क्या है, वह सबसे छोटा रूप है। एग्जाम्पल समझिए कि हमारा जो ए, हम हम हमारा शरीर किस चीज़ से बना हुआ है, तो हमारा जो शरीर है वो आपको कोशिका कोशिका से मिलकर बना हुआ होता है। तो हमारा जो शरीर है वो आपको कोशिका से मिलकर बना होता है। तो हम कह सकते हैं कि हमारा शरीर का सबसे छोटा इकाई क्या है, तो हमारा शरीर का सबसे छोटा इकाई आपको होता है कोशिका। उसी प्रकार हमारा जो डीएनए होता है ना, डीएनए का आपको सबसे छोटा इकाई क्या होता है, आपको जीन होता है। लगता है यहाँ तक की बात आसानी से आ चुकी होगी। और भी बातें हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर तो पता है जीन से मिलकर क्या बना होता है, डीएनए बना होता है। तो यह तो आपको मैंने अभी भी बता ही दिया कि जीन से मिलकर क्या बना होता है, डीएनए बना होता है। यानी घर किस चीज़ से मिलकर बना होता है, तो ईंट से, सीमेंट से, बहुत सारी चीज़ों से। उसी प्रकार हमारा जो डीएनए होता है ना, यह डीएनए क्या है, एक एसिड है जो कि आप कह सकते हैं डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड है, ठीक है। तो यह आपको किस चीज़ से मिलकर बना होता है, जीन से, ठीक है। तो यहाँ पर अब बात आती है कि हमारा जो यहाँ पर जीन है, तो जीन का यहाँ जो प्रभाव है ना, वह बच्चों पर होता है। अब बात आती है कि जैसे ही अगर जैसे मान लेते हैं आपका अगर शादी हो जाता है, तो अगर आपको शादी हो जाता है तो आपका जो डीएनए होता है, डीएनए का जो जीन होता है ना, वे आपको कह सकते हैं, आपको आपके जब शादी होते हैं तो आपका जो बच्चे होते हैं ना, उसमें भी जीन चला जाता है। तो जीन का प्रभाव क्या होता है, बच्चों पर होता है। अब बात आती है कि यार जीन का प्रभाव बच्चों पर क्या होता है। जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि यार अगर पिता अगर उनके अगर छोटे खानदान के हैं, अगर पिता उनके अगर छोटे खानदान के हैं तो उनका जो बच्चा होंगे ना छोटे खानदान के होते हैं। अगर एग्जाम्पल देखा जाए तो अगर उनके पिताजी बहुत लंबे हैं तो उनका जो बेटे होते हैं ना बहुत लंबे होते हैं। यानी जिनका प्रभाव किस चीज़ पर, बच्चों पर भी होता है। अब यह नहीं प्रभाव कि अगर उनका पिताजी उनके पिताजी अगर डॉक्टर हैं तो उनके बच्चे भी डॉक्टर हो जाएंगे, यह गलत है। जीन का प्रभाव उनके शारीरिक रूपों पर होती है, नहीं कि उनके पूरे जो होते हैं आपके डॉक्टर टीचर ये सब नहीं बन जाएंगे। यानी अगर उनके पिताजी डॉक्टर हैं तो उनके बच्चे भी डॉक्टर नहीं होंगे, यानी उनके शारीरिक पर परिवर्तन होता है। जैसे अगर उनके पिताजी नटा हैं तो उनके बच्चे भी क्या होंगे, नटा होंगे, और उनके पिताजी लंबे हैं तो उनके बेटा भी लंबे होंगे। तो ये थी आपकी छोटी मोटी जानकारियाँ और भी बातें हैं जो कि आपके सामने मैं शेयर करने वाला हूँ। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के पास बतलाइए। और इसके बाद अगर आपको अच्छी लगती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो आज का यहीं पर समाप्त होता है, फिर मिलता है नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye, take care, best of luck, बने रहें और जुड़े रहें।